अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, ये मेरे बहुत प्यारे भाई हैं, छोटे भाइयों की तरह हैं, नबील भाई। इन्होंने कमेंट किया कि करीम भाई, इथोपिया का तो e visa हुआ ना, या दुबई का जिस तरह e visa होता है, तो जितने भी ई वीज़ाज़ हैं ये ट्रैवल हिस्ट्री में हम कैसे शो करेंगे? तो मैं नबील भाई आपको बताऊं और सब भाइयों को भी ये बता दूं, ना sticker visa ना e visa, इसकी कोई वैल्यू नहीं है। जो वैल्यू है वो है इमिग्रेशन के इन और आउट, यानी एग्जिट और एंट्री स्टैम्प की। अगर आपके पासपोर्ट पे एंट्री और एग्जिट स्टैम्प भी नहीं है, इसका मतलब वो आपने वीज़ा यूज़ ही नहीं किया, या इसका मतलब है कि आपको एयरपोर्ट वालों ने जाने ही नहीं दिया। किसी भी रीज़न से अगर वो वीज़ा यूज़ नहीं हुआ तो आपको उस वीज़े की कोई वैल्यू नहीं है जब तक कि आपके पासपोर्ट पे एंट्री एग्जिट स्टैम्प ना लगे। एक चीज़, लेकिन साथ में ये भी बताता चलूँ कि अब आने वाले टाइम में, या अभी भी आपने देखा अगर आप दुबई जाते हैं तो E-Gates Agaye हैं, तो अब तो ये स्टैम्प्स भी खत्म हो जाएंगी। जैसे मैंने दो हज़ार अठारह में बताया था कि आने वाले टाइम में दुनिया पेपरलेस हो जाएगी, तो sticker visa तो लगेगा नहीं पासपोर्ट पे, तो e visa भी जब आपके हाथ में होगा और आप यूज़ करके ई गेट से निकल गए दुबई की तरह, तो आपके तो पासपोर्ट पर एग्जिट की स्टैम्प नहीं लगी, तो फिर कैसे पता चलेगा कि जी हमारी ट्रैवल हिस्ट्री बनी है। मैं सब भाइयों को बताता चलूँ कि दुनिया ग्लोबल होती जा रही है। आपको पता है कि डेटा शेयरिंग का टाइम आ गया है, काफ़ी सारी कंपनीज डेटा शेयर करती हैं, इसी तरह कंट्रीज़ भी अपना डेटा शेयर करती हैं। जैसे शेंजन है, उनके पास सबका रिकॉर्ड होता है, यूएस के साथ काफ़ी सारी कंट्रीज़ अपना डेटा शेयर करती हैं। तो इसी तरह आने वाले टाइम में डेटा शेयर होगा और आपकी ट्रैवल हिस्ट्री जो है आपके पासपोर्ट नंबर या आपके पासपोर्ट पे ऑलरेडी होगी। जब आपका पासपोर्ट स्कैन होगा तो आपकी सारी जितनी भी ट्रैवल हिस्ट्री है वो सामने आ जाएगी। तो अब उसकी आप परेशानी मत लें कि आपने पासपोर्ट स्टैंप ना भी लगे तो भी प्रॉब्लम नहीं है। मैं आपको एक और बात बताऊं कि ऑस्ट्रेलिया आने वाले टाइम में Retina Scan कर रहा है, हो सकता है आने वाले टाइम में पासपोर्ट भी खत्म हो जाए, तो आपका सिर्फ Retina Scan होगा और आपका डेटा सारा सामने आ जाएगा। तो आने वाले टाइम में या टेक्नोलॉजी जिस तरह चेंज होती जा रही है, आप कुछ भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सारी पुरानी बातें हैं कि स्टिकर हो पासपोर्ट पे, फिर फिर स्टैंप लगें, आहिस्ता आहिस्ता ये सारी चीज़ें खत्म हो जाएंगी। तो आप ट्रैवलिंग करते रहें, आपकी ट्रैवल हिस्ट्री बन रही है और आपके रिकॉर्ड में शो हो रही है, आप उसकी परेशानी बिल्कुल ना लें। तो उम्मीद है सब भाइयों को बात समझ आ गई होगी। That's it, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दुआओं की दरखास्त। Karim Travel Advisors का आपको सलाम, अल्लाह हाफिज़।